बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। I am Unsa Shah, astrologer and tarot card reader, और आज की special video में मैं आपको खुशामदीद करती हूँ। और आज की जो वीडियो है स्पेशल वो इसलिए है क्योंकि आज मैं आपको बताने लगी हूँ कि इस वक्त Venus प्लैनेट जो है उसकी क्या पोजीशन है, क्योंकि पंद्रह मिड ऑफ फरवरी यानी कि पंद्रह फरवरी पंद्रह सोलह से Venus प्लैनेट जो है वो सूरज के सन के ज़ेर असर है और इसके असरात हमारी ज़िंदगियों पर क्या पड़ने वाले हैं। तमाम ज़ोडिएक साइन एरीज से लेकर पाइसिस, उनकी आ, हमारी लाइफ में क्या इसका इम्पैक्ट होगा आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। उसके अलावा एक गुड न्यूज़ भी है, वो ये है कि आज से यानी नेक्स्ट वीक से मैं ये सिलसिला शुरू करने वाली हूँ। जैसे कि मैंने आपको आपसे प्रॉमिस किया था कि आपके सवालात मैं लूँगी, तो आप मेरे जो भी वीडियोस हैं उन सब वीडियो जो वीकली प्रेडिक्शंस, वीकली हॉरोस्कोप्स होते हैं उनमें, और स्पेशल जो वीडियो मेरी ट्यूसडे को जो अपलोड होती है टिप्स की या डिफरेंट Planets की पोजीशन की जो मैं अपलोड करती हूँ, उन सारी वीडियोस पे आप कमेंट करें, अपने सवालात भेजना शुरू कर दें। जैसे कि मेरा पुराना चैनल है tarot by Unsa Shah में आप सवालात भेजते हैं, अपने प्रॉब्लम्स भेजते हैं और मैं आ, एक सेगमेंट में मैं आपके सवालात लेना शुरू करती हूँ। तो मैं वो सवाल लूँगी हॉरोस्कोप वाली वीडियो में नहीं, बल्कि ट्यूसडे वाली वीडियो में आपके सवालात लूँगी। लेकिन आपने तमाम, लेकिन वो कहाँ से लूँगी, वो मैं लूँगी जो तमाम जो वीडियोस हैं weeklyhoroscope और जो special video ट्यूसडे को होती है, उन सब में से कोई चंद सवालात मैं सेलेक्ट करूँगी, एक या दो या तीन बहुत ख़ास जो होंगे, जिनका जिनका सवाल जो है वो बड़ा टू द पॉइंट होगा, स्पेसिफिक होगा, उनका सवाल जो है मैं नेक्स्ट ट्यूसडे को मैं उनका क्वेश्चन का जवाब दूंगी tarot cards की मदद से या एस्ट्रोलॉजी की मदद से। तो आप अपने जल्दी से अपने सवालात जो हैं भेजना शुरू कर दें। तो, तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें और कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करें, अपने सवालात भेजना शुरू कर दें। तो प्लैनेट Venus की बात हो रही थी और प्लैनेट Venus जो है जिसको कहते हैं planet of beauty, planet of love, romance, planet of wealth, assets, happiness, luxury. तो प्लैनेट Venus की जो 15-16 फरवरी से लेकर 15-16 फरवरी से लेकर इन इस Venus जो है वो सन के ज़ेर असर होगा, सूरज के ज़ेर असर होगा। और इसकी जो ये पोजीशन है वो मार्च और अप्रैल के पूरे मंथ में और हो सकता है कि फर्स्ट वीक ऑफ मे तक इसकी पोजीशन ऐसे ही रहे। और ऑब्वियसली सन के जब वो uh, ज़ेर असर होता है और सन जिसको कहा जाता है अथॉरिटी, लीडरशिप, पावर, तो uh, उसके ज़ेर असर होने की वजह से Venus जो है वो अपनी अहमियत खो देगा। uh, तो ख़ासकर हमारे जो रिलेशनशिप है या लव लाइफ है वो काफ़ी मुतासर होती हुई मुझे नज़र आ रही है। तो आपको किन किन बातों की का एहतियात करना चाहिए अपने फाइनेंसिस से रिलेटेड, अपने स्पेशली अपने रिलेशनशिप और लव लाइफ से रिलेटेड क्या एहतियातें करने करनी चाहिए। अब सन जो है प्लैनेट ईगो का होता है और ईगो जहाँ आता है वहाँ प्यार नहीं टिकता और जहाँ प्यार होता है वहाँ ईगो का कोई काम नहीं है। तो इस इस टाइम पीरियड में इस टाइम पीरियड में ईगो में आकर, ज़िद में आकर कोई ऐसे फैसले नहीं लीजिएगा कि आपको बाद में पछताने पछताना पड़े, पछताने का सबब बन जाए। इस टाइम पीरियड में यानी जैसे कि मैंने आपको बताया मिड ऑफ फरवरी से लेकर अप्रैल, एंड ऑफ अप्रैल तक आप जो हैं आपको ऐसी तकरार हो सकती है रिलेशनशिप में, नोक झोंक हो सकती है, कोई झगड़े छोटे मोटे या बड़े, तो अवॉइड कीजिएगा और ईगो को बीच में बिल्कुल भी नहीं लेकर आइएगा। अगर कोई प्रॉब्लम आपके रिलेशनशिप में हो भी जाती है, हो सकता है कि आपकी तरफ से प्रॉब्लम हो या आपके पार्टनर की तरफ से प्रॉब्लम हो, लेकिन आपको आगे आकर सॉरी कर दीजिएगा। सॉरी करने में आ, बिल्कुल भी जो है हेजिटेट मत कीजिएगा। इस पोजीशन की वजह से, Venus की पोजीशन की वजह से और सन के ज़ेर असर आने की वजह से आप हो सकता है कि आपको फीलिंग्स अपनी एक्सप्रेस करने में प्रॉब्लम हो, चाहते हुए भी आप एक्सप्रेस ना कर सकें, या अगर अगला इंसान अब आपको अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करे तो फिर भी आपको समझ नहीं आए, उसकी जो फीलिंग्स हैं शायद आपको इम्प्रेस ना कर सकें। इस दौरान जो हैं और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, जैसे कि जो है आपके रिलेशनशिप में आप फील करें कि ये रिलेशनशिप जो है वो यूज़लेस है या रिलेशनशिप आगे नहीं बढ़ पा रहा है, एक जगह पर स्टक क्यों है। बहुत सारी ऐसी गलतफहमियाँ पैदा हो सकती हैं आपके और आपके पार्टनर के दरमियान। हो सक जिन लोगों का नया नया इस टाइम पीरियड में रिलेशनशिप स्टार्ट हुआ हो तो आप जो है आपको ऐसा फील हो कि इस रिलेशनशिप में कोई अट्रैक्शन नहीं है, कोई स्पाइस नहीं है, कोई लव नहीं है, इस तरह की बहुत सारी फीलिंग्स आ सकती हैं, ऐसी बहुत सारी माइंड में बातें आपके आ सकती हैं।
और ईगो तो वैसे भी रिलेशनशिप को ख़राब करता है। और अगर आपने इस दौरान कोई फाइनेंशियली कहीं पर इन्वेस्टमेंट करने का इरादा है तो थोड़ा सा रुक जाइएगा और जल्दबाजी मत कीजिएगा। ख़ासकर इन्वेस्टमेंट अगर आपके प्लान्स हैं तो इन इस टाइम पीरियड में कोई गलत फ़ैसला मत कीजिएगा। बहुत सोच समझ कर किसी से मशवरा कर कर इन्वेस्टमेंट कीजिएगा या जो भी फाइनेंशियली जो आपको डील्स करनी है वो सोच समझ कर कीजिएगा। उसके अलावा आपके जो करीबी रिश्ते हैं, आपके घर में बेटियां हैं, आपकी बहनें हैं, आपकी माँ हैं, उनका बहुत ख्याल रखना है आपने, क्योंकि Venus जो है प्लेनेट ऑफ वुमेन भी कहा जाता है, इसको रिप्रेजेंट करता है ख़वातीन को। तो इस अगर आप मेल हैं या फीमेल हैं तो लेकिन आपको जो है अपने घर की ख़वातीन या वुमेन अराउंड यू वो उन सब का ख्याल करना है और उनकी स्पेशल केयर करनी है इस दौरान। आ, इन इन इस इन के असरात से बचने के लिए आप चैरिटी कर सकते हैं और वो चैरिटी ये हो सकती है कि आपके जो मुस्तहिक जो ख़वातीन हैं या बच्चियां हैं जिनकी शादी में प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, उनको शादी में के ख़र्चे में आप मदद कर सकते हैं। और उसके अलावा किसी बच्ची की एजुकेशन स्पॉन्सर कर सकते हैं। तो इससे जो है Venus और आपकी आपकी जो एनर्जी है और आपकी आपका जो प्लैनेट Venus है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने के चांसेस हैं, बल्कि स्ट्रॉन्ग होगा। मिड ऑफ मार्च में Venus जो है वो एग्जॉल्टेड होगा, जिसकी वजह से आपकी आप फ्रस्ट्रेशन का जो है शिकार हो सकते हैं, डिप्रेस हो सकते हैं, आपको एंजाइटी हो सकती है, आपके ब्रेकअप्स हो सकते हैं, इस तरह की चीज़ें होने के भी चांसेस हैं। तो और या आप हो सकता है कि आप ख़र्चा ज़्यादा करने लग जाएं, शॉपिंग शॉपिंग करने जाएं तो यूज़लेस चीज़ें जिनकी कोई आ, जो है वो कोई वैल्यू नहीं है या उस वक्त आपको लेना नहीं है फिर भी आप लेना शुरू कर दें, तो इस तरह की जो चीज़ें हैं इस दौरान हो सकती हैं। तो आप लोगों को जो है बहुत एहतियात करनी है, अपने हाथ को रोक कर रखना है, अपने जज्बात को कंट्रोल रखना है, अपने ईगो पर कंट्रोल रखना है और कोई भी ऐसा गलत फैम कोई भी ऐसा गलत फ़ैसला नहीं करना है जिसकी वजह से आपको बाद में पछताना पड़े या आपको बाद में अफसोस हो। तो ये थी कुछ केयरफुल टिप्स और आ, कुछ मैंने आपको नॉलेज दी है प्लैनेट Venus के बारे में और उम्मीद है हमेशा की तरह आपको मेरी वीडियोस पसंद आई होगी। अगर पसंद आ रही है ये वाली वीडियो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।
और मेरा चैनल जाने से पहले सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में आपका जो भी इशू है, कोई सवाल है, कोई प्रॉब्लम है, अपने पूरे नाम के साथ अपना सवाल मुझे भेजना शुरू कर दें। इंशाल्लाह अगले हफ्ते से आपका सवाल मेरी वीडियो में शामिल होगा। अपनी दुआओं में मुझे याद रखें। इंशाल्लाह अगले हफ्ते दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।